क्लाश 10 और 12th कंपार्टमेंट प्राइवेट इस्टुनेंट रियल्ट को लेकर आप तो कासी ज़्यादा परिशाल हूँ आज का दिन आपके लिए बहुत इंपूर्टेट होने वाला है क्योंकि आज आपका रियल्ट आने की बहुत चांसे थे तो क्लाश 10 और 12th कंपार्टमेंट प्राइवेट इस्टुनेंट आज आपका रियल्ट आ सकता है अब ऑफिसली अपडेट की बात करूं कि आज रियल्ट के कोई टाइमिंग नहीं कोई पारिटिकुलर टाइमिंग नहीं कि आज रियल्ट बज़े आएगा दो बज़े आगा सामचार बोजाएगा हाँ इतना जुरूर कह सकता हूं कि आज आपका रियल्ट आ सकता है बहुत चांसे से हैं तो आज आपका दिन बहुत अच्छा जाए उमीद है कि क्लास के जो भी स्टुनेंट बहुत ज़्यदा परिशान है मैथ में जिदी ज़्यादा का परमेंट करें तो दोस्तों सीब्यसी का जो कृटर है उस पर नॉट आ जाएगा वह लोग आटिकल लिखके बदा देगे कि रियल्ट आ चुका है और डीजी लोगर पर या जो सीब्यसी की जो प्राइवेट वेबसाइड है मेरे प्राइवेट कंडिडेट की जा आतर यूज करते हैं सीब्यसी जो ओफिसल वेबसाइड है उसको भी आप जाकर देख सकते हैं लेकिन कोई पाइटिकलर टाइमिंग नहीं है कि आज बारा बज़े आएगा दो बज़े आएगा या साम चार बज़े लेकिन आज क्रिवेट आ सकता है बहुत चांसस हैं तो आप लोग को बिल्कु अगर आपने दोस्तों पेपर टैंप किया है और आपने काफी यादा पेपर कोशन करें हैं और आपने महनत की और फिर आपको टेंसन हो यह तो थोड़ी वोटेंसन आपके लिए होने भी चाहिए क्योंकि आपने उसमें महनत की है तो लेकिन इसका बतलब यह नहीं कि आप एकदम से डिप्रेस से ले जाओ तो टैंसनी लेने लेग जाओ कि हां मैं तो फेल हो सकता हूं यह सोचता हूं आप समझ रहे हो लेकिन आपको इस तरीके से नहीं सूचना है आपको इस से चुछन को हैडल करना है सारे बच्चे पास हो जाएंगे आप टैंसन मतलो मैं कुछनी चीए आप सभी लोग पास हुज़ो ना गैस वह कोई समझ सकता ऐसे वीडियो बनाकर मैं भी आपको नहीं दिलासा दे सकता है कि मैं आपको दर्स समझ सकता हूं लेकिन मैं इतना कह सकता हूं कि पास हो जो फास ठीए गैस पास हो जाओ